Hello everyone, आज की इस वीडियो हम सॉल्व करेंगे हमारे सैंपल क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन नंबर 34 और इस पेपर के जो बाकी क्वेश्चन हैं उनके Solution आपको इसके Solution की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ पर जाकर आप इस पेपर का कंप्लीट Solution देख सकते हो। चलिए तो देखते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 34 में क्या दे रखा है। इन्होंने बोला है water is flowing at the rate of 15 kilometre per hour through a pipe of diameter 14 centimetre into a cuboidal pond which is 50 metre long and 44 metre width. In what time will the level of water in the pond rise by 21 centimeter? Clear है यहाँ तक? और यहाँ पे एक चीज़ और भी बोल रखी है, what should be the speed of water if the rise in water level is to be attain in 1 hour. देखिए क्वेश्चन समझिए पहले आप। इन्होंने क्या बोल रखा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, एक पाइप है जिसका डायमीटर आपको 14 सेंटीमीटर दे रखा है, उससे वाटर फ्लो कर रहा है किस रेट से, 15 किलोमीटर पर आवर के रेट से। क्लियर है? और वो कहाँ पे जा रहा है, cuboidal पॉन्ड है उसमें जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ दे रखी है आपको। ठीक है, तो आपको क्या बताना है कि उस पॉन्ड को 21 सेंटीमीटर हाइट तक जाने में, यानी कि इतना 21 सेंटीमीटर तक भराने में कितना टाइम लगेगा, ये आपको बताना है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, देखिए यहाँ पे क्या हो गया, एक cuboidal पॉन्ड हो गया। फॉर एग्जांपल ये cuboidal पॉन्ड है, ठीक है, यहाँ पे हम एक cuboidal पॉन्ड बना लेते हैं। उसके बाद एक पाइप है, ठीक है, मान लो ये हो गया आपका पाइप। तो यहाँ पे इसका क्या दे रखा है, स्पीड दे रखी है, यानी वाटर जो फ्लो हो रहा है यहाँ से वो किस रेट से हो रहा है, 15 किलोमीटर पर आवर से। ठीक है, यानी कि एक घंटे में 15 किलोमीटर। उसके बाद उसका डायमीटर दे रखा है 14 सेंटीमीटर, है ना, यानी कि डायमीटर जो है आपको वो कितना दे रखा है, 14 सेंटीमीटर। सो रेडियस हमको मालूम है रेडियस कैसे निकलती है, हाफ कर देंगे इसका, तो रेडियस हो जाएगी 7 सेंटीमीटर की। क्लियर है? उसके बाद यानी कि इसकी जो रेडियस है वो कितनी होगी हमारी, 7 सेंटीमीटर की। और आपको क्या दे रखा था, जो पॉइंट था हमारा उसकी लेंथ और ब्रेड्थ दे रखी थी। ठीक है, मान लो ये लेंथ है जो कि आपको दे रखी है 50 मीटर की, और जो ब्रेड्थ है वो दे रखी है आपको 44 मीटर की। ठीक है, तो हाइट मतलब फॉर एग्जांपल इस हाइट तक मान लो 21 सेंटीमीटर, तो यहाँ तक बनाने में हमको टाइम बताना है। ठीक है, तो आपको क्या क्या मिल गया यहाँ से, एक तो मिल गई लेंथ, ठीक है, लेंथ जो कि है 50 मीटर, आपको मिल गई ब्रीथ जो कि है 44 मीटर, और हाइट यही लेंगे हम, तो हाइट कितनी हो जाएगी इसकी, 21 सेंटीमीटर। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, इतनी चीज़ तो क्वेश्चन में दे रखी है। एक चीज़ और भी बोल रखी है, जो रेट है हमारा उसकी स्पीड दे रखी है वाटर की, उसमें किस रेट से फ्लो हो रहा है। ठीक है, तो देखो आपको क्या बताना है, कितने टाइम में ये टैंक फिल ऑफ होगा। ठीक है, तो देखो अब आपको टाइम कंप्लीट बताना है यहाँ पे।
तो टाइम हम कैसे निकालेंगे, देखिए अब यहाँ पे क्या बोल रखा है, यहाँ पे इसमें इस रेट से वाटर फ्लो हो रहा है, ठीक है, इसको आपको 21 सेंटीमीटर तक आपको फिलअप करना है। अगर हमको ये मालूम पड़ जाए कि इस पाइप से, है ना, एक घंटे में कितना पानी फ्लो होता है, ठीक है, और हम क्या करेंगे फिर उसके बाद इसका भी क्या निकाल लेंगे, वॉल्यूम निकाल लेंगे, तो हमको इसका भी वॉल्यूम मिल जाएगा, वन आवर में कितना पानी फ्लो हो रहा है और इसमें वन आवर में कितना पानी आएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसके जो टोटल वॉल्यूम है 21 सेंटीमीटर तक, उसमें हम क्या करेंगे, वन आवर का जो पानी, जो वॉल्यूम आया है उसका, उससे हम डिवाइड कर देंगे, ठीक है, तो हमारा टाइम निकल जाएगा, ठीक है। यानी कि हम स्पेसिफिक ये बता रहे हैं कि वन आवर में इसका वॉल्यूम कितना होगा, कितना पानी से फ्लो हो रहा है, वो हम निकाल लेते हैं, ठीक है। तो वो कैसे निकालेंगे, इसका वॉल्यूम निकालना पड़ेगा। वॉल्यूम क्या है, ये है सिलेंड्रिकल, तो सिलेंड्रिकल का जो वॉल्यूम होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि आपको रेडियस चाहिए और आपको हाइट चाहिए, है ना। एच, ये एच हो जाएगी इसकी यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो एच मतलब ये क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक कि आप कह सकते हो कि डिस्टेंस हो गई, है ना। वो कहाँ से हम निकाल सकते हैं, जो इसकी स्पीड दे रखी है 15 किलोमीटर पर आवर, यानी कि ये बोल रहे हैं वन आवर में ये कितना चलता है, 15 किलोमीटर, ठीक है। Water flow through pipe in one hour, तो कितना फ्लो होता है, 15 किलोमीटर। अब देखिए सारे ये मीटर में है तो इसको भी हम मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसको हम लिख लेते हैं क्या, 15 1000 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी 15,000 मीटर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई क्या इसकी जो टोटल हमारे पास, इसकी लेंथ जो हो जाएगी वन आवर में वो मिल जाएगी हमको यहाँ से। तो यहाँ से इसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो हम क्या निकाल लेंगे, वॉल्यूम ऑफ, ये पाइप का नहीं है वाटर का हम लिख रहे हैं, वॉल्यूम ऑफ वाटर, है ना, इन पाइप या फ्लो इन पाइप ऐसा लिख सकते हैं, in pipe in one hour, ठीक है। तो वन आवर में कितना इसमें पानी फ्लो होगा वो हम निकालेंगे। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा, पाई स्क्वायर एच होता है, तो पाई यानी कि twenty two point seven, radius कितनी है यहाँ से सेवन सेंटीमीटर, लेकिन हम बाकी सारी चीज़ें मीटर में ले रहे हैं तो इसको हम चेंज कर लेंगे मीटर में, यानी हंड्रेड से डिवाइड कर लेंगे। स्क्वायर इसलिए मैं इसको दो बार लिख ले रहा हूँ। और हाइट कितनी है, फिफ सॉरी हाँ फिफ्टीन थाउजेंड हम इसकी हाइट ले लेंगे, ठीक है, फिफ्टीन थाउजेंड हाइट हो गई इसकी। तो देखो कैसे सॉल्व होगा, आप यहाँ से ये मल्टीप्लाई में याद रखना आ गई है। तो हम क्या करेंगे, ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद कुछ और कैंसिल हो रहा है क्या, हाँ ये कैंसिल करेंगे, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक है। उसके बाद ये सेवन से ये सेवन कैंसिल हो जाएगा और इस टू से ये इलेवन बार में कैंसिल हो जाएगा, यानी बचेगा क्या इलेवन, और ऊपर से क्या बचा यहाँ से सेवन और इंटू में ये थ्री, याद रखना इंटू में था ना यहाँ पे सामने। तो ये हमारा वॉल्यूम आ गया, इसको मल्टीप्लाई मत करो क्योंकि अब कैंसिल तो करना पड़ेगा। तो इसको हम लिख लेते हैं, इसका वॉल्यूम हो गया, ये मीटर क्यूब में आ गया, ठीक है। तो ये तो हमारा वन आवर में कितना पानी फ्लो हो रहा था उस पाइप से वो हमने निकाल लिया। अब हम क्या निकालेंगे, इसका वॉल्यूम निकालेंगे इस पॉन्ड का, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ पॉन्ड, तो क्या होता है, length into breadth into height हो जाएगा। अब लेंथ की वैल्यू हमको मालूम है 50 है, ब्रेथ हमको मालूम है 44 है, और हाइट कितनी 21 सेंटीमीटर लेके जाना है। तो 21 सेंटीमीटर है, इसको भी हम चेंज कर लेंगे मीटर में, यानी 100 से डिवाइड कर लेंगे। कुछ कैंसिल हो रहा है क्या यहाँ से, 0 से ये 0 कैंसिल हो रहा है, ठीक है। और हम क्या कर सकते हैं, और कुछ कैंसिल कर सकते हैं, 5 से भी हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, और इस 2 से ही 22 को कैंसिल कर लेंगे 22 बार में, यानी कितना आ जाएगा यहाँ पे 22 मल्टीप्लाई बाय 21, ठीक है। तो ये भी हमारा वॉल्यूम निकल गया, मल्टीप्लाई मत करो, आगे देखेंगे अगर जरूरत पड़ेगी तो कर लेंगे हम। तो देखो ये हमारा निकल गया क्या, 1 आवर में कितना पानी फ्लो हो रहा है और पॉन्ड का टोटल वॉल्यूम कितना है वो हमने निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, इसमें 1 आवर में कितना पानी फ्लो हो रहा है उससे हम इसमें डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। तो आपको टाइम निकल जाएगा, ठीक है। सो टाइम को हमको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसके वॉल्यूम में जो पॉन्ड का वॉल्यूम है 22 और 21, उसके वॉल्यूम में किससे डिवाइड कर लेंगे, पाइप में कितना यहाँ से पानी फ्लो हो रहा था 1 आवर में, 11 इंटू सेवन इंटू थ्री। क्लियर यहाँ तक? इसको आप सॉल्व कर लो। तो देखिए क्या होगा, यहाँ से थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन से सेवन कैंसिल, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, यानी कि यहाँ पे कितना आ रहा है हमारा 2, ठीक है। तो टाइम कितना आ रहा है, आर में था तो टू आर हमारे क्या आ रहा है, टाइम आ रहा है इस पॉन्ड को 21 सेंटीमीटर तक फिल करने में। क्लियर यहाँ तक? यानी कि आपका पहला जो वाला जो आंसर है वो तो आपका निकल गया, ठीक है। टू आर लग रहे हैं इसको टोटल फिल करने में 21 सेंटीमीटर तक। क्लियर यहाँ तक? अब जो इसका सेकंड पार्ट है वो क्या बोल रहा है वो देख लेते हैं। Water should be the speed, है ना, what should be the speed of water if the, uh, rise in water level is to be attained in 1 hour. देखिए क्या बोल रहे हैं हमको कि जो हमारी वाटर की स्पीड क्या होनी चाहिए, है ना, उसी हाइट तक पहुंचाने में, अगर आपको उस टैंक को उस हाइट तक पहुंचाने में 1 आवर में फिल करना है, ठीक है। अभी आपको टाइम निकालना था, स्पीड दे रखी थी, अब आपको टाइम दे रखा है, आपको क्या बतानी है, स्पीड बतानी है। तो इतना सॉल्व नहीं करना है आपको। अब देखिए अब अपने से हम कर सकते हैं ये सारी चीज़ें। देखो अब हमको मालूम है 21 सेंटीमीटर तक फिल करने में इसको कितना टाइम लग रहा था, 2 घंटे लग रहे हैं, हमने अभी निकाल चुके हैं। अगर मैं यही चीज़ आपसे बोलूँ कि मुझे 2 घंटे में फिल नहीं करना, मुझे इसको 1 आवर में फिल करना है, तो आप क्या करोगे, ठीक है भाई। अगर 1 आवर में फिल, फिल करना है इसको, यानी टाइम कम करना है, तो स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा ना, स्पीड ज़्यादा होगी जब तो कम टाइम में फिल होगा, ठीक है। तो ये जो पहले स्पीड थी हमारी 15 किलोमीटर पर आवर की, उसको हमको बढ़ाना पड़ेगा। तो देखो अगर हमको टाइम को हमने जो 2 आवर में फिल हो रही थी उसको अगर हमने हाफ कर रहे हैं, 2 का हाफ ही होगा ना, 2 का अगर हाफ करेंगे जब तो 1 आवर आएगा, ठीक है। अगर हम उसको हाफ कर रहे हैं तो स्पीड को भी डबल करना पड़ेगा ना, ठीक है। यानी कि अगर हमको 1 आवर में इसको फिल करना है तो हमारी स्पीड कितनी होनी चाहिए, 30 किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए, तब जाके हमारा पा-, जो पॉन्ड है वो 1 आवर में फिल हो पाएगा।
क्लियर है? ये कॉन्सेप्ट आपको यहाँ समझ में आया होगा। ठीक है, तो यानी कि आपको जो दूसरे वाले का आंसर रहेगा वो कितना रहेगा, थर्टी किलोमीटर पर आवर रहेगा स्पीड ऑफ water की। ठीक है, उसका रेट कितना रहेगा, thirty kilometre per hour. Clear है? तो यहाँ से आपके दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते होंगे। बाकी यदि इसके बाद भी आपका कोई डाउट रहता है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। क्लियर है? ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.